लगभग सभी लोग चानती हैं कि शोले मुवी कितनी मुश्किलों से वनी थी लेकिन कई और ऐसी चीजी हैं जो आज तक लोगों को शायती पता होगी जैसे कि बहुत सारे खतरनाक stunts, actresses खोद नहीं करती थी उसके लिए उस वक्त भी stunt man या woman को कास्ट किया जाता था खतरनाक stunts किये थे और makers का तो ये भी कहना था कि उन्हें भी चोट लगती थी लेकिन कभी उन्होंने उसकी शिकायत नहीं की बस उसे अपना काम समझ कर पूरी लगन से वुकरती थी और इतना ही नहीं वो पूरी इंट्रिया की पहली stunt woman थी और उनका नाम है रेश्मा पठान इस मुवी का हर किरिदार हर गाना यहां तक की मुवी के डायलोग आज भी दर्शकों को याद आते हैं और सब गुन-गुनानी लते हैं डारेक्टर रमेश सिपी की इस मुवी का एक scene काफी popular हुआ था उसमे आक्टर हीमा मालनी कहती है चलो धन्नो आज तेरी बसंती के इज़त का सवाल है इस scene में बसंती गबर के आदमियों से जान बचा कर भागती है और उस तोरां तेजी से बसंती अपने टांगे में बैठती है और अपनी घोडी धन्नो की साथ निकलती है इस scene में हेमा मालनी के अलावा उनकी बॉरी डबल का भी इस्तेमाल किया गया था वैसे रेश्मा पठान पर एक बायोपिक भी बनी है रेश्मा पर बनी बायोपिक को OTT प्लाटफॉर्म Z5 पर रिलीस किया गया जोसका नाम शोले गर्ड नाम है और बायोपिक उनके जीवन पर आधारत है वैसे आपको वो scene याद है जब हेमा मालनी थांगे को दोडाती है फिर अच्छानक उनके थांगे का एक पहिया निकल जाता है और वो जोर से नीचे गर जाती है इस scene को असल में stunt वुमें रेश्मा पठान ने किया था और उस scene को फिल्मा आते हुए रेश्मा पठान गंभी रूप से घायल भी हो गई थी जिसके बाद उन्हें कुछ देर आस्पताल में रहना पड़ा था ताकि वो जल्द से जल्द आपस आ सके बॉलिवुड इंडॉस्ट्री में मर्दों वाले stunt को सबक्त वुमें's stunt के तौर पर पहचान मिली थी हाला कि कई लोगों ने उनके इस काम पर एतराज प्रताया था पिर भी रेश्मा ने समाज से लड़ाई की और अपने परिवार की आर्थिक मदद की और हां हैरान करने वाली बात ये है कि उन्होंने इस ख़दरनाक काम को 14 साल की उम्र में अपना लिया था Extent Woman के तौर पर रेश्मा को 70s के शुरुवाती दश्रक में पहचान मिलनी शुरू भी हाला कि जब वो डारेक्टर्स और प्रेडूसर्स के बीश फेमस हुई तो उन्हें काम मिलने लगे और उन्हें शोले गर्ल के नाम से चाना जाने लगा इसके बाद रैसे मानू हर एक्टरस उनकी बॉड़ी डबल के काम के लिए रेश्मा को ही कास्ट करना चाहती थी रेश्मारे हुद्ध को ऐसा बना लिया था कि मेकर्स की पहली च्रॉइस को वही होती थी साथी साथ वो आक्रस की भी पहली पसंद बन चुकी थी लेकिन अगर आज उनकी बायोपिक नहीं बन थी तो उन्हें आज कोई नहीं भाशान था आज तक 70s के दश्रक से लेकर 80s के दश्रक तक जितनी भी आक्रस है वो रेश्मा को नहीं भूल पाई है फिर वो चाहे हेमा मालनी हो या मिनाक्षी सभी की पसंद है रेश्मा वैसे जब मूवी की शूटिंग हो रही थी तो कई सारे शॉट्स बदल भी दिये गए थे जिसमें से कुछ शॉट्स ऐसे भी थे जो रेश्मा के थे सुर्मा भोपाली पर एक कवाली भी शूट की गई थी उसके लिए भोपाल के चार कलकारों को उलवाया गया था लेकिर उस सीन को काट दिया गया और वो तो और अविता बच्रन और धरमेंद्र रीज्रिस होटेल में खाना खाते हैं वहां से वो किसी की मोटसाइकल लेकर भाग जाते हैं इस शॉट को भी मूवी की लंबाई को ध्यान में रखते हुए काट दिया गया था उस सीन को हेमा मालेनी के बॉली डबल रेश्मा पठानी किया था और अस सीन को भी मेकर्स ने हटा दिया था इतने सारे चेंज़े इसलिए किये गए थे क्योंकि मोवी की लंबाई ज्यादा हो गई थी जिससे सेंसर बोर पास नहीं कर रहा था इसलिए मेकर्स के पास कोई दूसरो ऑप्शिन नहीं था जिसकी वजह से उन्हें नचाते हुए भी उन सारे शौट्स को हटाना बड़ा था जब शोले की शूटिंग हो रही थी तो उसमें जिस तरह से शौट्स बदल दिये गए थे ठीक उसी तरह कई सारे चीज़े बदली गए थी जिससे अमज़त खान के प्लान को बहुत नुकसान हुआ था हुआ ये था कि जब अमज़त खान को ओडिशन के लिए बुलाया गया तो उनकी फ्लाइट में कुछ खराबी आ गए थी उसकी वज़र से प्लेट वहां पांच घंटे खड़ा थे उस प्लेट के सारे सवारी भांगलोड चले गए थे लेकिन अमज़त खान उस प्लेट के रहे थे और अंदर ही अंदर डर रहे थे कि कहीं मेकर्स वह रोल किसी और को ना दे दे अब जब वहां पहुंचे तो उन्हें अपनी सच्राइब मेकर्स को बताई और मेकर्स अमज़त की बाद मान गया और उनका ओडिशन ले लिया गया जिसके बाद उन्ही फाइनल भी कर जिसका नाम था अभी सब्त चंबल जिसमें चंबल के डाकूओं के बारे में लिखा था और ये किताब उन्हें अमिताफ बच्छन के पिता चीने दी थी ताकि वो रोल के लिए और अच्छे से तयार हो जाए ऐसा नहीं था कि अमज़त खान को गबर के रोल के लिए सिर्फ उसके बचल से मेकर्स जानते थे कि और इंस कभी भी उन्हें टाकूओं के क्यारिक्तों में एक्सेप्ट नहीं करेगी इसलिए उन्हें गबर के रोल के लिए पना कर दिया था लेकिन देखने वाली बात ये थी कि शोले मुवी में संजीव कपूर का ठाकूर वाला रोल इत बात आना होगा ताकि वो भी एक अलग छाप छोड़े तो को कि देलों पर तो आप कितने एक्साइटेट है शोले एक ठूको लेकर थम पर मिलेंगे एक नहीं वीडियो के साथ अपने खुश रहियान सेफ रहें बाबाई